सभी को नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel J J classes Mewar में। आज हम हल कर रहे हैं प्रखर कार्य पुस्तिका हिंदी कक्षा 8 के अंतर्गत कार्यपत्रक 59, जो कि पेज नंबर 85 पर है। आइए हम शुरू करें। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले सभी हल आपको मिलते रहें। दक्षता, गद्यांश को पढ़कर विषय वस्तु का विश्लेषण कर पाना। पहला, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश को पढ़ते हैं। महात्मा गांधी के पास दुनिया भर से तमाम पत्र केवल महात्मा गांधी इंडिया लिखे आते थे और वे जहाँ भी रहते थे वहाँ तक पहुँच जाते थे। आज़ादी के आंदोलन की कई अन्य दिग्गज हस्तियों के साथ भी ऐसा ही था। गांधी जी के पास दुनिया से बड़ी संख्या में पत्र पहुँचते थे। पत्रों का जवाब देने के मामले में उनका कोई जोड़ नहीं था। कहा जाता है कि जैसे ही उन्हें पत्र मिलता था उसी समय वे उसका जवाब भी लिख देते थे। अपने दाहिने हाथ से ही ज़्यादातर पत्रों का जवाब देते थे। जब लिखते लिखते उनका दाहिना हाथ दर्द करने लगता था तो वे बाएं हाथ से लिखने में जुट जाते थे। अब इनके नीचे कुछ प्रश्न हैं, इनके हम हल देखते हैं। महात्मा गांधी के पास पत्र किस नाम से आते थे? तो वो आते थे महात्मा गांधी इंडिया, यही उसका पता था। यहाँ बे राइट है, बे लिखे। दूसरा, महात्मा गांधी किस हाथ से पत्र लिखते थे? तो इसमें से राइट है, दोनों हाथों से लिखते थे, यहाँ लिखे से। तीसरा, पत्र के जवाब देने में क्या विचार रखते थे? तो पत्र का जवाब देने में गांधी जी का विचार की पत्र का जवाब वे तुरंत देना चाहिए। प्रश्न नंबर 4, यदि आपको पत्र लिखना हो तो आप किस किस को पत्र लिखना चाहेंगे? अपने मामा, चाचा, भाई को पत्र लिखना चाहेंगे और बुआ को भी लिखना चाहेंगे। और भी आप इसमें कुछ जोड़ सकते हैं, दोस्त वगैरह जो भी हो। अभी आपकी स्क्रीन पर एक प्लेलिस्ट का चित्र दिख रहा है। प्लेलिस्ट के चित्र के उंगली लगाएं, प्लेलिस्ट खुल जाएगी और वहाँ सभी कार्यपत्रकों के हमने हल करके डाल रखे हैं, वहाँ से भी आप हल देख सकते हैं। धन्यवाद।